प्यार दिया और वही होता है कि लोग जब प्यार देते हैं उनके एक एक एक्सपेक्टेशन हो जाती है एक बॉंड के साथ एक रिष्टे के साथ तो आई रिस्पेक्ट डाट ओलसो जो भी था बहुत अच्छा था हम दोनों के बीच में जो दोस्ती थी और जिस तरह काम अब भी कि जब मुनवर से एंजली के बारे में बात की गई तो उन्होंने कहा कि मेरा जो भी था उसके साथ अच्छा था साथ ही जब मीडिया ने उनसे उसके दवाव में कमेडियन नहीं हूं आप खुद ही सुन ले मुनवर की बाते तो बार जाके किस तारा से रियाक्ट होता है, कोई ऐसा दास है? दोनों सीक्रेट्स जो थे, वो दोनों में वही फील था कि उसमें ऐसा कुछ भी नहीं था, बड़ लोग ये सोच लिया था कि जब दीरे दीरे महां पे 2-4-4 अफते के बाद पता चलने लगा था कि आप इतने वोकल वो शो ने बना दिया था आपको, कि मुझे ऐसा कहीं न कहीं लगने लगा कि ठीक है यार अपने आपको एक्सेप करना भी ज़रूरी है अपनी कमिया हो या खामिया हो जो भी है, वो एक्सेप इस तरह पुब्लिक ली भी करी जा सकती है और मैंने वही किया शायद मुलर मैं आपकी बात करूँ आपकी जो बोश्ट कंगना माम, उनसे आपका बॉर्णिंग पहले से कफी strong, लोगों ने strong लेगा था जो के बात किस तरह से आप कंगना माम को लेखते हूँ? मैं कंगना माम को एकदम professional देखता हूँ सबको पता है वह बहुत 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 अदा गारा है बड़ साथ साथ में एक समझदार सुल्जी हुई इंसान भी है जो हमें वक्त वक्त पे देखने मिली judgment day पे कभी-कभी उन्होंने जो चीजे कही है कही ना कही मैंने उससे कुछ सीखाया उससे कुछ समझ के अपने अपनी life में add किया है बले ही और यह एक जीता जाकता नमूना है जैसे बोलेंगे के दो अलग-अलग सोच वाले लोग भी एक साथ काम कर सकते यह होता है professionalism और इस तरह काम किया जा सकता है और जो लोगों को लगता था कि यह दोनों ही बहुत opposite है यह शो में बहुत ही जादा जगने होंगे इनके बीच में तू-तू-में में होंगी बट वैसा कुछ नहीं हुआ इसका reason ही है कि हम दोनों अपने अपने काम में बहुत professional थे और हमने वो किया आपने कापी अच्छे दोस्त बनाए अगर प्रामने प्रेट है कोई ऐसा दोस्त जो आपके सबसे करीब हो कोई ऐसा दोस्त? If you want to pick one एक difficult होगा किसी को भी एक को पिक करना कि कोई मेरे खरीब हो सारे ही पांच्छे लोग मुझे बहुत अच्छे मिले जिनके साथ मेने बहुत अच्छा time spent किया and I'm really grateful कि मुझे ऐसा दोस्त पर है कोई ऐसा इसको आपके आपके बाद कभी ना मिलना को? I don't think ऐसा कोई इंसान है strongly मैं किसी को hate या ना पसंद नहीं करा हूँ पूरी जर्नी में but I don't think शायद ऐसा कुछ नहीं And what do you want to say about Anjali or Arora उनकी और आपकी अच्छी लगी लोगों काफी पसंद आपको कैसी लगी आप जब बाहर आते हैं काफी वीडियो से आपके क्या कुछ रिपॉंस मिलने आपकी दोस्ती को मैं वास्त लोगों ने बहुत प्यार दिया और वही होता है कि लोग जब प्यार देते हैं उनकी एक एक एकस्पेक्शन हो जाती है एक bond के साथ एक रिष्टे के साथ I respect that also जो भी था बहुत अच्छा था हम दोनों के बीच में जो दोस्ती थी और जिस तरह काम लोगों का comfort level था एक दूसरे के साथ वो बहुत अच्छा था और हम लोगों की chemistry भी बहुत अच्छी थी थी हम लोगों के साथ बहुत था था उनकी Reels की मैं बात करूं पूरी दुनिया उनकी Reels की fan है आपके साथ उनकी का परीज़ा इस लोगों की demand है मैं Reels नहीं बना पाता हूं मैं Reels नहीं बना पाता हूं वो लिफसिंग वाला मुझसे होता नहीं मैं कोशिश्ट पहले बहुत करता था पर सिरे एक टाइम के बाद मुझे ऐसा लगने लगा कि मुझसे Reels नहीं बन ती है मुझे शॉक बहुत है बट I don't think कि मुझसे बनती है मैं not comfortable नहीं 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 कोई इसी दो चीज जो आपके साथ हमेचा रहेगी और कोई लॉक अप से आपने क्या सिखा है लॉक अप से मैंने यही सिखा है कि कि आप हर चीज कर सकते हो हर situation में आप उससे बाहर आ सकते हो हर काम कर सकते हो तो I think मुझे लगता है कि मैंने वह से एक चीज वह सीखिए कि कुछ भी आप कर सकते हो आप जो कर सकते हो और इतनी सारी चीज़े आना भी आसान है तो अब आने वाले समय में मुनावर को कहा देख पाएगे आप मुनावर को कही ना कही जरूर देख लोगे जैसे OTT हो गया YouTube हो गया वो सकतो TV हो गया और Cinema Hall भी हो गया इंशालला तो जहां भी जाएंगे दिखेंगे और लाइफ स्टेज पे तो मैं बहुत जल्दी मिलूँगा कॉमेडी करता हुआ तो जरूर आईएगा नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टेग्राम को फॉलो पेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले